नमस्कार बच्चों, आपके टर्म वन के एग्जाम ओवर हो चुके हैं और सेकंड टर्म आपका स्टार्ट हो चुका है। सेकंड टर्म के साथ ही आपकी वर्कशीट फिर से लौट आई है, लेकिन ये वर्कशीट थोड़ी सी बदली बदली सी लग रही है। ये बदली बदली सी इसलिए लग रही है क्योंकि इनके शेड्यूल में चेंज आ गया। फर्स्ट टर्म में आपको वर्कशीट मिलती थी मंडे को थ्री सब्जेक्ट की, ट्यूसडे को टू सब्जेक्ट की, मंडे को आपको वर्कशीट मिलती थी हिंदी, मैथ्स और साइंस की। ट्यूसडे को सोशल साइंस यानी कि एसएसटी और इंग्लिश की वर्कशीट आया करती थी। लेकिन अब सेकेंड टर्म में जो इस वीक का लिंक मिला है, इसमें आपको ऑल फाइव सब्जेक्ट की डेली वर्कशीट करनी होगी। यानी कि मंडे को आपको हिंदी, इंग्लिश, एसएसटी, साइंस और मैथ्स ऑल फाइव सब्जेक्ट करने हैं। ट्यूसडे को भी आपको ऑल फाइव सब्जेक्ट करने हैं। हालांकि सैटरडे को किसी भी सब्जेक्ट की वर्कशीट आपको नहीं मिलेगी। तो थोड़ा सा शेड्यूल चेंज हुआ है, लेकिन थोड़े से शेड्यूल चेंज होने के चक्कर में आपका वर्कलोड डबल हो चुका है। यानी पहले अगर आप वन आवर में अपनी वर्कशीट करते थे तो अब आपको ये टाइम है वो डबल करना होगा, ऑलमोस्ट टू आवर्स लगेंगे। दूसरा, आपका ये शेड्यूल काफ़ी टाइट हेक्टिक हो जाएगा क्योंकि आपके स्कूल भी रीओपन हो चुके हैं, आपको स्कूल भी जाना है और स्कूल जाने के साथ साथ वहाँ से भी आपको एक एक्स्ट्रा होमवर्क मिलेगा, वो होमवर्क भी आपको करना है और वर्कशीट भी करनी होगी। तो अपने टाइम को ठीक तरीके से आपको मैनेज करना है, एक टाइम टेबल बनाना होगा, तभी आप इन सब चीज़ों को मैनेज कर पाओगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 9th हिंदी की हमारी वर्कशीट नंबर 50 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 50 को। यह आपकी 20 December 2021 की वर्कशीट रहेगी और आज की इस वर्कशीट में हम पढ़ने वाले हैं सांवले सपनों की याद पाठ के पहले भाग को। सांवले सपनों की याद जो पाठ है ये पक्षी विज्ञानी सालिम अली है, उनको समर्पित है। जून उन्नीस सौ सतासी में प्रसिद्ध पक्षी विज्ञानी सालिम अली की मृत्यु के तुरंत बाद डायरी शैली में लिखा गया एक संस्मरण है। संस्मरण क्या होता है, जैसे मान लीजिए अब आप लिखते हो कि छठी कक्षा में सिक्स्थ जो आपकी क्लास थी उसमें अपने फ्रेंड्स के बारे में, अपने क्लास टीचर के बारे में आप लिखोगे तो वो क्या होगा, संस्मरण कहलाएगा। यानी कि आपकी जो याद थी उस पर आधारित, याददाश्त पर आधारित जो कुछ भी आप लिखते हो तो उसको बोलते हैं हम संस्मरण। ओके, तो ये पाठ भी एक संस्मरण है किनका, जो प्रसिद्ध पक्षी विज्ञानी हुए सालिम अली, उनकी जिंदगी के कुछ अनछुए पहलू है वो इस पाठ में दिए गए। सालिम अली की मृत्यु से उत्पन्न दुख को लेखक जाबिर हुसैन ने सांवले सपनों की याद के रूप में व्यक्त किया। यानी कि उन्होंने जो दुख था, जो वो महसूस कर रहे थे सालिम अली के जाने के बाद, वो सब कुछ इस पाठ में दिया गया। सालिम अली का स्मरण करते हुए लेखक ने उनका व्यक्तिगत जो व्यक्ति का चित्र है वो प्रस्तुत किया है। यानी कि वो कैसे थे, उनका व्यक्तित्व कैसा था, किस तरीके से उनको पक्षियों से लगाव था, ये सब कुछ हम इस पाठ में उनके बारे में पढ़ने वाले हैं। इसका पहला अंश पढ़कर हमें नीचे दिए गए प्रश्नों को हल करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस पाठ की।
यहाँ पे बात की जा रही है सुनहरे परिंदों की। परिंदे एक उर्दू का लफ्ज है जिसका अर्थ है पक्षी। सुनहरे परिंदों के खूबसूरत पंखों पर सवार सांवले सपनों का एक हुजूम मौत की खामोश वादे की तरफ अग्रसर है। यानी कि सालिम अली है, उनकी मृत्यु हो चुकी है और उनकी मृत्यु को लेखक ने कुछ अलग शब्दों में बयां किया है कि सुनहरे परिंदों के खूबसूरत पंखों पर सवार सांवले सपनों का एक हुजूम मौत की खामोश वादे की तरफ अग्रसर है, यानी कि अंतिम विदाई दी जा रही है किसको? सालिम अली को। यहाँ पर खूबसूरत पंख, परिंदे, इन शब्द इन शब्दों का प्रयोग किया गया क्योंकि जो सालिम अली था, जो सालिम अली थी, उनका पक्षियों से, प्रकृति से एक विशेष लगाव रहा था। कोई रोक टोक सके कहाँ संभव है, और जब किसी की मृत्यु हो जाती है, ये जो जाना होता है वो निश्चित होता है, किसी का पहले किसी का बाद में, इसको कहाँ कोई रोक सकता है। तो यहाँ पर लेखक भी कुछ इसी तरीके से कि कोई रोक टोक सके ऐसा यहाँ पर संभव नहीं है। इस हुजूम में आगे आगे चल रहे हैं सालिम अली, उनका जनाजा निकल रहा है, सबसे आगे सालिम अली है और पीछे लोगों का हुजूम है। अपने कंधों पर सैलानियों की तरह अपने अंतहीन सफ़र का बोझ उठाए और अपने कंधों पर सैलानियों की तरह अपने अंतहीन जो उनका सफ़र था, उस सफ़र का बोझ ऐसे लग रहा था कि सालिम अली अपने साथ लेके जा रहे हैं, लेकिन ये सफ़र पिछले उनके तमाम सफ़रों से भिन्न था। लेकिन ये जो उनका सफ़र था, ये सफ़र बाकी जो उनके सफ़र थे, जो उनकी यात्राएं थी, उससे अलग था। भीड़ भाड़ की ज़िंदगी और तनाव के माहौल से सालिम अली का यह आखिरी पलायन है, क्योंकि ये उनका आखिरी पलायन है, ये उनकी अंतिम यात्रा है, ये उनका अंतिम सफ़र है। इसके बाद वो कहीं किसी और सफ़र पर नहीं निकलने वाले हैं। ये उस भीड़ भाड़ भरी ज़िंदगी, तनाव के माहौल से शांति की तरफ, सुकून की तरफ, एक अलग दुनिया की तरफ लेके जा रहा है, क्योंकि अब उनकी मृत्यु हो चुकी है और उनको दफनाने के लिए ले जाया जा रहा है। अब तो वो उस प, वन पक्षी की तरह प्रकृति में विलीन हो रहे हैं जो जिंदगी का आखिरी गीत गाने के बाद मौत की गोद में जा बसा हो। कि ये उस वन पक्षी की तरह जिनकी मृत्यु के बाद वो प्रकृति की गोद में समा जाते हैं, ऐसे ही सालिम अली है, वो इस प्रकृति की गोद में समाने वाले हैं। कोई अपने जिस्म की हरारत और दिल की धड़कन देकर भी उसे लौटाना चाहे तो वह पक्षी अपने सपनों के गीत दोबारा कैसे गा सकेगा। कि अगर कोई चाहे किसी को कितना ही क्यों ना चाहता हो, चाहे वो उसके लिए अपने प्राण ही क्यों ना नछोवर न्यौछावर कर दें, चाहे वो अपनी धड़कनें ही देने को क्यों ना तैयार हो जाए, लेकिन फिर भी कहाँ किसी को लौटाया जा सकता है। सालिम अली को उसी तरीके से लौटाया नहीं जा सकता क्योंकि वो चल बसे हैं, वो इस दुनिया से जा चुके हैं। अब तो ये उनका अंतिम सफ़र है, ये सफ़र उनके जिस्म का है, उनकी आत्मा पहले ही जा चुकी है।
मुझे नहीं लगता कि कोई सोए हुए पक्षी को जगाना चाहेगा। और लेखक फिर कहते हैं कि मुझे नहीं लगता कि ये जो शांति है, जिस शांति को प्राप्त किया है उससे कोई जगाना भी चाहेगा, क्योंकि सबको पता है कि एक दिन सबको जाना है। वर्षों पूर्व खुद सालिम अली ने कहा था कि लोग पक्षियों को आदमी की नज़र से देखना चाहते हैं, यह उनकी भूल है। ठीक उसी तरह जैसे जंगलों, पहाड़ों, झरनों, आबशारों को वो प्रकृति की नज़र से नहीं बल्कि आदमी से नज़र से देखने को उत्सुक रहते हैं। तो वर्षों पहले सालिम अली ने कहा था कि लोग हैं हर चीज़ को अपने पैमाने में तोलते हैं, अपने तरीके से देखते हैं। जो उनके लिए अच्छा हो उसको अच्छा कहते हैं, जो उनके लिए अच्छा ना हो उसको वे फालतू कहते हैं। उन्हें लगता है कि वो किसी काम का नहीं है। हर चीज़ को अपने नज़रिए से, अपने चश्मे से देखना चाहते हैं, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। जब हमें प्रकृति का आनंद अगर लेना है तो हमें ऊपर वाले की प्रकृति के नियमों को समझना होगा, जो जैसा है ज्यों का त्यों हमें देखना होगा, तभी हम इन हर एक चीज़ का आनंद ले पाएंगे। भला कोई आदमी अपने कानों से पक्षियों की आवाज़ का मधुर संगीत सुनकर अपने भीतर रोमांच का सोता फूट फूटता महसूस कर सकता है? यहाँ पर जो आ, सालिम अली है वो कहते हैं कि जैसे आदमी है दूसरे व्यक्ति की बात को कान से सुनता है, वैसे पक्षियों को नहीं सुना जा सकता। पक्षियों को तो पक्षियों की तरह ही सुना जाएगा। प्रकृति की जो वादियाँ होती है, पर्वत पठार होते हैं, उनको हम अपने नज़रिए से नहीं देख सकते, उनको महसूस करना होता है, दिल से महसूस करना होता है, तभी हमें पक्षियों की वो चहचहाट सुनाई देती है, तभी हमें प्रकृति की नई वादियाँ दिखाई देती है, जब हम नए चश्मे के साथ, नए नज़रिए से इन चीज़ों को देखते हैं। तो ये था पहला अंश। अब इसी पर आधारित कुछ आसान से प्रश्न, चलिए उनको हल करते हैं। तो यहाँ पर आगे दिए गए पहला हमारा प्रश्न दिया गया किस गद्यांश में किसके सफ़र का जिक्र किया गया। ओके, चार विकल्प दिए गए। पहला है सालिम अली के पहले सफ़र का, दूसरा विकल्प है जाबिर हुसैन के पहले सफ़र का, तीसरा विकल्प है सालिम अली के अंतिम सफ़र का और चौथा जाबिर हुसैन के अंतिम सफ़र का। तो इसमें सही जो विकल्प रहेगा वो गैर रहेगा, यहाँ पर सालिम अली के अंतिम सफ़र का जिक्र है। ओके, यानी कि उनकी मृत्यु हो चुकी है। उसके बाद दूसरा और तीसरा प्रश्न हम आगे हल करेंगे। उसके बाद देखिए चौथा प्रश्न, चौथा जो हमें प्रश्न दिया गया कि खुद सालिम अली ने कहा था कि लोग पक्षियों को रिक्त स्थान की नज़र से देखना चाहते हैं। खाली स्थान में उपयुक्त शब्द को भरना है। पहला है शिकारी की नज़र से, दूसरा लेखक की नज़र से, तीसरा आदमी की नज़र से और चौथा शिक्षक की नज़र से। तो इसमें सही विकल्प आपका गैर रहेगा कि लोग पक्षियों को आदमी की नज़र से देखना चाहते हैं। ओके, अब हमारे रह गए दूसरे, तीसरे और पांचवें प्रश्न। अब ये हम इन्हीं को ही हल करेंगे। चलिए दूसरे प्रश्न को देखते हैं। दूसरा हमारा प्रश्न दिया गया कि वर्षों पहले सालिम अली ने क्या कहा था। तो वर्षों पहले सालिम अली ने कहा था कि लोग पक्षियों को आदमी की नज़र से देखना चाहते हैं और यह उनकी भूल है। अगर हमें पक्षियों को, प्रकृति को महसूस करना है तो दिल से महसूस करना है।
उसके बाद तीसरा प्रश्न दिया गया, तीसरे प्रश्न को देखते हैं। तीसरा हमारा प्रश्न है, उनका यह सफ़र पिछले सफ़रों से कैसे भिन्न था? सालिम अली का यह सफ़र भीड़ से दूर प्रकृति की गोद में एक शांत सफ़र है जिसमें सुकून ही सुकून है और ये उनका अंतिम सफ़र भी है। ओके, तो ये उन सफ़रों से भिन्न है। उसके बाद चौथा प्रश्न हम ऊपर हल कर चुके हैं। पांचवा प्रश्न ये, गद्यांश से उर्दू के पांच शब्द छांट कर लिखने हमें। ओके, उर्दू के हमें पांच शब्द है वो छांट करके लिखने हैं। पहला हो जाएगा सफ़र यानी कि यात्रा, तमाम मतलब सारे, समस्त, हुजूम, हुजूम होता है पूरी भीड़, जिस्म शरीर, परिंदे मतलब पक्षी। तो ये पांच शब्द हो गए जो उर्दू के हैं। ओके, तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। आई होप सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.